जो किचन का काम है ना देखिए ये मोनोटनस है मतलब रोज रोज करना है ऐसा तो नहीं कि आज में ये स्टफ साफ कर दूंगी तो कल गंदा नहीं होगा कल गर दुंगी तो पर्सो गंदा नहीं होगा ये रोज गंदा होगा तो जब तक मुझे लगता है ना आपको आपके घर से प्यार नहीं है लिटरली या अपने आखों के सामने उस चीज को नहीं बनाया है तब तक ये caring nature आना possible नहीं है, मतलब अगर ये मान लेजे कि घर मैंने नहीं बनवाया होता, इसमें हरे चीज मेरे पसंद की नहीं होती, मैं शादी करके आती और ये घर as it is ऐसा ही रहता, तो भी क्या मुझे इसकी इतनी कदर होती, तो भी क्या मैं इतना ही time रोज invest करती इसी क कर पाती, तो इसलिए अगर आपको आपके घर में काम करने में मन नहीं लगता है या आपको लगता है काम बूरिंग है, तो कहीं न कहीं इसका दूर रिजन हो सकता है, एक या तो आपको काम करना नहीं अच्छा लगता है, मतलब आपकी चौईस है, आपको नहीं अच्छा काम रोज कर सकता है रोज खाना बनाना रोज घर को मेंटेन करना कैसे होता है बहुत मुश्किल होता होगा लेकिन जैसे आप कदम रखते हो जिंदगी में और आपको चीजों से लगा होना स्टार्ट हो जाता है तो दीरे दीरे आप करने लगते हो जैसे कि हल्दी खाना खाना लगता है सोच चे कितना बोरिंग है न हेल्दी खाना खाना या कम ओईल में खाना खाना कैसे टेस्टी लगता हुआ कैसे अच्छा लगता होगा पर अगर आपको आपको आपकी बॉड़ी से प्यार हो जाए और आपको पता है वो नहीं करूंगी तो क्या-क्या हो सकता है प्र जिसे डाल का पानी गिर गया कभी कभी दूद गिर गया तो उससे ये दाग पड़ जाता है तो वैसे घसते जाएंगे तो टाइम लगेगा पर अगर आप ऐसा कोई भी क्लीनर डाल देते हो अगर बहुत अच्छे से आपको करना है तो बेकिंग सोडा वाला कर लो बेकिंग सो तो और इसका नहीं एक और फाइदा है कि खुश्बू बहुत अच्छी आती है तो इससे साफ कर दिया आना तो इसमी फ्रेश लगता है और इससे मैं अपना यह भी साफ कर लेती हूं काउंटर टॉप भी साफ कर लेती हूं तो एक साथ में सब कुछ क्लीन हो जाता है अब प्रश लूँगी यह वाला जो ब्रश ना यह बहुत अच्छे से क्लीन करता है का आज है कि अ कर दो ुचिवर्ड को भी ना मैं हफ़ते में एक बर ऐसे वाइप कर देती हूं नहीं तो ना इसमें दाग पड़ेगा वैसे अगर मैं नहीं भी हफ्ते में बढ़ करू ना फिर भी उतना खराब हाल नहीं होगा यूँकि मैंने स्विच बोड सारे ग्यास टव से दूर लगवाए हैं अगर आप पास में लगाओगे तो जो तेल के छीटे पड़ते ना कितना भी चीबनी चुडा लो फिर यहां पर जम जाता दिरे यहां पर फाइदा होता है स्विच बोर्ड नहीं देने का और वह कि सीमलेस ता लूक आता है पूरा इसका तो जो चीमनी है इसका स्विच मैंने यहां पर दिया दिया है अगर आपने मैं कीचन टूर वीडियो देखा कुछ ऐसा हो जाए कि मूर ठीक हो जाए और बैंगे और का मौसम बहुत अच्छा था जीनी जीनी बारिश पूरे तिन हो रहे थी तो शाम को हमने डिसाइड गिया चलो ऐसे एक ड्राइब लेकर क्याते है और हम वापस आ रहे थे ना तो एक सुपमांकेर दिग गिया वंगत क बढा है तुछ माकेर हुआ झालो पर्ताइड दिखा तो चलो चलो चलते जाते रह प Mexico को एसे ऊफटापर एंगे वहाँ मुझे मेरी कि ऑसस्राइब गली मेरी म pénम्मी की एसकी डए होंगी और थाली हो ज जाँ गई और भ이वाच्जा बहुँदा है और बहुर Jihad disci settlers तब से ना मैंने पेंडेंट लाइट ओण कर रखा था वाश्रों में तो थोड़ा सा अंधीरा लगता है ना जो कि बाहर बादल है दूट तो आनी रही है अभी मैंने बड़ा बाईट ओण कर लिया तो अच्छी खासी रौशनी आ जाती है फेश वाश कर लेती हूं स्क्रब करना है याद मुझे उसके बाद में कुछ दर ओल लखूंगी और फिर शैपू कर लोगी तो आज मैं लगाने जा रही हूं मामा अर्थ का यह राइस फेस क्रब बहुत ही अच्छा है इसमें राइस वाटर है और निया सिनेमाइड है एक तो मामा अर्थ के परड़स आपको पता है मैं शेयर करती हूं आपके साथ मुझे बहुत अच्छे लगते हैं नाच्वर इंगिरियंट से बने होते हैं इनकेस आपको लेना होगा तो लिंक दिया रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और जिसा कि आपको पता है अगर आप ल मेंशन करती हूं कि आप जब भी इनके वेबसाइट या आप से कुछ भी पर्चिस करते हैं तो दे लिंक यूर ओडर तो ट्रीट अधे प्लांट जिसका जिए लोकेशन ही आपको भीजते हैं मतलब आप सिर्फ ए अच्छा प्रोड़क्त नहीं दे रहे हो बलकि आप अज वाया विपको पर मजड़ने जारी हो ना ये बहुत ही सिम्पल है पर बहुत ही टेस्टी लगता है में इस दाल रहेगा राइस रहेगी और फिश फ्राइगा मैं करती हूं बहुत ही शालो फ्राय और फिश में भी मैंने आच फिले मंगवाया है ताकि काटा बला कोई जमेला अंगत को ना हो तो बहुत ही सिंपल सा लगता है खाने में पर बहुत टेस्टी लगता है डाल मेरा बन गया है मैंने बनाई है मसूर की डाल कर दो बहुत है के सा बेसा बिसे सा विढ़ी करते हैं यौ अंगत को कोई माइगसः थोड़ी सिस्लो आती है अंगत मैं तुम बहुत विर्द लगेगा ना कि घर में माइग लोग कर क्या है हुआ अगर बोलो मैं annet को कहारे है कोई और मैं चीला के बुलोंगा वो भी आड लग़ेंगा फिर थोदा रूड़ भी लगगें लेकिन थोदा सारा ओडिबल कम होता है अगर मैं बात करी हूँ जिसके पास स्क्रीन पास में उसके पास माइक है पास में तो आवाज भूड की आती है है ना जो थोड़ा दूर है उसमें कम आती है तो अंकर जी हम लोग कहा जाएंगे हम लोग जा रहे हैं स्क्रीट 1922 कहा है यह सर्जापुडरोज तो बैठनी के ज पास में लोग जाएंगे उसके शाड़े साथ बज्जाए कर के चाई के टाइम आपनी जा कर बोले का भाही लागो फ्रेंग फ्रेंज प्राइस काते हैं पर ठीह देखते हैं अगर वहाँ नहीं जाएंगे तो कहीं कहीं चाफिचले जाएंगे पर नॉर्मल कॉफी पीने च तो आज यहां अगर भीड़ हुई ना तो मैं नॉर्मल काफे जली जाओंगे जाओंगे जब जता, क्यों मैं नॉर्मल काफे जली जाओबाद आ। कि लुटता लाओंगे जाओंगे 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 यह जो औरेंज है ना इसको बोलते हैं मालता ओरेंज मतलब इसी तरीके से लिस्टेड रहता है यह स्विगी या बिग बास्केट में तो हम लोग हमेशा यह वाला मंगाते हैं बहुत ही डिफरेंट रहता है टेस्टी रहता है तो कल अंगर ने एक और अलग टाइप का मंगा इसका नाम क्या है मैं स्क्रीन पर लिख दूंगी मतलब जिस नाम से वह इंस्टा स्विगी पर लिखा वा था उसको लगा कि इसी साइज में आएगा और जब आया तो इतने चोटे चोटे वाले आए तो पहले तो लगा कि कुछ चीटिंग हो गई है मैंने बड़े वाले मं की आने ते पर यह इतना टेस्टी है ना यह नॉर्मल ओरेंज की तरह है यह थोड़ा बहुत मौसंबी के तरह टेस्ट करता है मालता ओरेंज तो यहां पर मैं करने जा रही हूँ अपने डारिंग टेबल का थोड़ा सा बेक ओवर जादा कुछ नहीं मैंने एक निया टेबल रणर पर्चिस किया है तो बस उसी को बिछाने जा रही हूँ उसके लिए मैंने पहले सारी चीज़े यहां से हटा दी और थोड़ा सा टेब एक निया रणर डाल देते हो ना तो लुक चेंज हो जाता है तो वही मैं करने जारी हूँ साफ सफाई कर ली तो यह वाला रणर है साइज में थोड़ा सा मुझे लग रहा है चोटा है मतलब काम चल जा रहा है पर अगर मेरा टेबल थोड़ा और लंबा होता ना मतलब सटै पर इस बार सोचा कि मैं रिप्लेस करूंगी इस कैनिस्टर जार से अपने यूज्वल स्पून होल्डर को तो उसको हटा दिया और इस जार को मैं अजे स्पून होल्डर यूज़ कर रही हूं वैसे जार काम में आ नहीं राता तो काफी सुन्दा लग रहा है स्ट्राइकिंग सा लग रहा है और यह जो धकन है इस कैनिस्टर जार का इसको भी मैं यूज़ करूंगी भी दिखाऊंगी आपको मैं कैसे यूज़ करूंगी और यह मेरे पास में बहुत सुन्दर सा एक प्लैटर है यह ट्रे है जो भी बोलीजे इसमें मैं रखने जा रही हूं जग और प तो यहां भी दिखने में सुन्दर लगेगा क्योंकि मेरे जो फोटो फ्रेम है इससे अच्छागासा मैच कर जाएगा तो हो गया नया लुक रेड़ी तो यह टेबल रेडल है ना तो मैंने एक वेबसाइट में देखी बिल्कुल नया वेबसाइट था मुझे कोई भी आइडिया नी था कौन सा वेबसाइट है और मैं ऐसे ढूंड रही थी कि मुझे टेबल का ना कुछ रिकॉर्ड चेंज का ना राइन टेबल का तो मेरे सामने यह पॉप अप हो गया और मुझे बहुत ही अट्राक्टिव लगा तो जो पिक्चर मैंने देखा था ना वेबसाइट में यह पिक्चर यहाँ पको दिख प्राइस है 2000 रुपीज तो 500 रुपर डिसकाउंट मिला और फिर 1500 के हिसाब से भी यह ओविसली महंगा है पर ठीक है तो डिफ्रेंट लगा मुझे यू कि जो भी मिलते है ना Amazon पर जो भी आप ओनलाइन देखते हो या Home Center वेगरा पर वो सब में जो प्रिंट्स होते है ना व तो अच्छा लगता है तो हां फिका आया है बट फॉर चेंज ना मेरे रूम में काफी अच्छा लग रहा है मता बैंडिंग के साथ में जा रहा है और क्योंकि मेरे पास एक बड़ा सा पेंटिंग है ऐसा ही वह भरे थोड़ा डार्क में है पर लिविंग में जो कवर भी चेंज कर दिया है तो साथ में अच्छा जेलीन हो जाता है आप लोग ने कुछ नोटिस किया है कि मुझे नहीं पता पर मैं पताती हूं अंगत के हाथों में जो घड़ी है यह कभी मेरे कलाईयों पे हुआ करती थी और याद है मैंने पहले ही बोला था यह सब मैं पीछे हो गई मुझे लगा टफली मारने आ रहे हूं हा तो यह घड़ी मैंने का ही था कि मैं बहुत ही नहीं पहनूंगी और मैंने अंगत को सौप दिये गड़ी अभी अंगत पहनता है और मैंने सब डेटा चेंज कर दिया अंगत का हाइज अंगत का हाइट वीज सब क तो मुझे पता था कि ये तुम्हारी कलाईयों पे जाएगी ये मुझे पता था इसलिए मैंने जानके तुम्हारे लिए राउंड लिया था क्यूंगी इवंच्वली मेरे हाथ मी आने मना तो पहनो इस वेरी गुड हाबिट ठीक है अपने हेल्थ का ध्यान रखो अब जानते आज हम लोग फिर से अपने वादे के मुताबिक निकल चुके हैं एक नए ठीकाने के खोज में कि कहीं पर हमें अच्छी जगा मिल जाए जाया हम टाइम स्पेंड कर सके साड़े छे बजे मतलब अल्मुस्ट उम लोग अपने महले से बहार निकल गए है और थोड़े एक बात मुझे अच्छी कमेंट की थी पिछले वीडियो में बताया था ना कि मुझे बैटनी के जगा नहीं मिलती है भीड़ बहुत है कि उन्होंने का था कि फ्राइडे को मत जाय करो फ्राइडे को ओफिस क्राउड आता है तो बड़े-बड़े मतलब लाज ग्रूप में करना क्या है मतलब बुग रहता है कि हाँ यह काम खतम करना यह काम खतम करना है इसलिए वीकेंड स्कॉप देखते हो व्लोग भी बहुत ही रह मैं बनाती हूँ तो फ्राइडे ही इस बार हमने परस्मली भी ले लिया पिछला बार हमको जाने नहीं दिया इस बार आप जाके मैं पूछा है अपको छबाद आपम पता है कि वडर जो चल्प फैसलिए वर्ल्ट सबसे बिगसट बाब है तो है प्र अड़ यह और काफी र然后 की तॉर आप है खाना भी अच्छा है तो हेलाभी तो भीर लगती है पर बहां नहीं जा रहे हैं कोई सिंपल जगह पर जा रहे हैं देखते हैं ऐसे फ्राइडे को मतलब अच्छा लगता है बहार निकल लवर्ना तो कुछ खास नहीं रोज की तरह ही रूटीन रहता है पहुच के और लग रहा है आज जगह मिल जाएगी क्योंकि हम लोग बहुत अरली है अभी भी पुई तरीके से रात नहीं हुई है तो मिल जाएगा जगह आज तो हंड़ेट परसंट हम जा रहे हैं अज अज अब कन्फर्म हो गया है जाएंगे ही जाएगे जाएगे जाएग okay यह पर बसे कामारी पर इतना अमेजिंगामी पैस है नागी जगह के इना बहुत ओसम प्रीस है तो अगर अब बान्यों में रहते हो आए लगा लुटाशा का नएगा भी हमने जुच भी तेस्कते हैं अठीसThere नहीं सा लगगा है और नेखते हैं कैसा लगता है अच्छा यहोगा पर जुचु नहीं पना प्रिय बहुत अच्छा रहा है लोगा प्रे अबसित के अज़गा लगाइ अब भी बज़रे दस और अब हम लोग धर जा रहे हैं तो साथ बज़ आए थे ना थीन घंटे बहुत मज़ाया बहुत अच्छा जगा है काफी दे टाइम स्पेंड किया खाया और डांस वास देखा लोगोगा तो इंचोट बहुत मज़ाया तो आज का फ्राइड देट जो जल्दी आने का फाइडा हुआ तो जिन लोगा ने भी रिकमेंड किया था जल्दी आऊश होना वह काम आया है अभी देखते हैं भूमाला जहां पिछला बार नहीं जा पाएते हैं वहां कब जा पाते हैं एन्यूस चलिए इसी के साथ मैं आज का ये व्लोग यहीं तक रहत आहां जा हा लगला नहीं तक रня इस यहां कोड्यक वहीं तक राएता हैं